नमस्कार, आप देख रहे हैं pahad tv और मैं हूं आपके साथ स्मिता पटवाल। देहरादून में एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है, जहां बीती गुरुवार की देर शाम एक छात्रा को उसी के सहपाठी ने गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया। युवक गोली मारकर अपनी मोटरसाइकिल और तमंचे को मौके पर ही छोड़कर फरार हो गया था, जिसे मुखबिर की सूचना पर आज शिवगंगा इंक्लेव के निकट स्थित आर्मी हॉस्टल के पास से पुलिस द्वारा दबोचा गया। पूछताछ में अभियुक्त आदित्य तोमर द्वारा बताया गया कि वो सिद्धार्थ फार्मेसी IT park देहरादून में डी फार्मा प्रथम वर्ष का छात्र है और मृतिका वंशिका भी उसी की सहपाठी थी। लगभग एक महीने पहले वंशिका ने सोशल मीडिया पर अपनी एक फोटो अपलोड की थी, जिस पर आदित्य द्वारा कमेंट किया गया था, जिसको लेकर वंशिका और आदित्य के बीच कहासुनी हो गई। आदित्य ने बताया कि वंशिका ने कॉलेज में उसके परिचित सीनियर छात्रों से इस संबंध में उसकी शिकायत की, जिनके द्वारा आदित्य के परिजनों को फोन कर इसकी जानकारी दी गई थी। जिसके बाद बीती गुरुवार 3 मार्च को कॉलेज के खुलने पर शाम के समय आदित्य की मुलाकात कॉलेज के गेट के सामने वंशिका से हुई और उन दोनों के बीच फिर से इस बात को लेकर कहासुनी हो गई। वंशिका ने मौके पर अपने परिचित सीनियर छात्रों को बुला लिया, जिनके द्वारा आदित्य को डरा धमकाकर उससे जबरदस्ती वंशिका के पैर छूकर माफी मंगवाई गई। आदित्य का कहना है कि इसके बाद वो आवेश में आ गया और वो अपने पास रखे तमंचे को लेकर वापस कॉलेज के पास आया। कॉलेज के पास से स्थित एक दुकान में उसे वंशिका मिली, जहां आदित्य ने वंशिका को तमंचा दिखाकर उन लोगों को बुलाने की बात कही। इसी दौरान उन दोनों के बीच कहासुनी हो गई और आदित्य ने वंशिका को गोली मार दी और पकड़े जाने के डर से वो अपनी मोटरसाइकिल और तमंचा मौके पर ही छोड़कर वहां से फरार हो गया। आदित्य ने बताया कि वो देहरादून से भागने की फिराक में था, लेकिन जगह जगह देहरादून पुलिस द्वारा की जा रही सघन चेकिंग को देखकर पकड़े जाने के डर से रात भर वो रायपुर क्षेत्र में जंगल में छिपा रहा और आज फिर वहां से भागने की फिराक में था कि तभी पुलिस द्वारा उसकी गिरफ्तारी कर ली गई और अब उसे न्यायालय के समक्ष पेश किया जाएगा।
स्टूडेंट, एक मेल स्टूडेंट के द्वारा एक फीमेल स्टूडेंट को गोली मारकर उसकी हत्या कर दी गई थी। फिर उसके बाद मौके पर पुलिस पहुंची थी, पुलिस ने वहां पर मौका मुआयना किया था। उसके बाद हमारे द्वारा टीमें गठित की गई थी कि जो अभियुक्त है उसकी गिरफ्तारी के प्रयास किए गए और आज अभियुक्त को हमारे द्वारा गिरफ्तार किया गया है। जहां तक अभी प्रथम दृष्टया पूछताछ से जो हम अभी तक चीजें सामने आ रही हैं कि किसी फोटो पर कमेंट करने के चलते दोनों में विवाद हुआ था। इसमें कुछ सीनियर स्टूडेंट्स के द्वारा इससे माफी मंगवाई गई थी, जिसके के कारण ये व्यथित होकर इसके द्वारा ये कृत्य कारित किया गया है। इसमें और क्या क्या एंगल थे उस पर इन्वेस्टिगेशन अभी जारी है और इन्वेस्टिगेशन के बाद और भी पहलू अगर मिलते हैं तो उन पर विवेचना की जाएगी।
सर, कॉलेज वालों के ऊपर भी कुछ आरोप हैं, क्या उसके ऊपर भी हो रहा है कुछ?
देखिए, बेसिकली कुछ एलिगेशंस कॉलेज के ऊपर लगाए हैं, लेकिन क्या वो एलिगेशन इस हत्या के से रिलेटेड हैं या नहीं रिलेटेड है, ये इन्वेस्टिगेशन का इशू है। तो जो भी तहरीर हमको प्राप्त हुई है, एफआईआर प्राप्त हुई है, उसी पे हमारे द्वारा मुकदमा पंजीकृत किया गया है। अब हर एक पहलू की विवेचना की जाएगी, क्योंकि प्रथम काम हमारा ये था कि जिसके के द्वारा हत्या कारित की गई है उसको गिरफ्तार करना हमारा प्राइमरी फोकस था। तो अब गिरफ्तार हमारे द्वारा कर लिया गया है। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन में जो भी पहलू आते हैं सामने, उन पर कार्रवाई की जाएगी।
सर बताया जा रहा है कि 100 नंबर पे सूचना दी गई थी जब कट्टे को लेकर बात हुई थी, तो क्या इस सारे मामले में कि क्या लेट हुई है, क्या थाने की तरफ से रिस्पॉन्स था?
देखिए, ऐसा है कि 112 में इन्फॉर्म जो बताया गया है कि 112 को इन्फॉर्म किया गया था। 112 के बाद कंट्रोल रूम में सूचना आई, कंट्रोल रूम से सूचना फिर चीता को दी गई, चीता पुलिस को दी गई और इवन एसओ को भी कॉल किया गया। मेरे द्वारा एसओ से पता किया गया था, तो एसओ के द्वारा बताया गया कि जब उसके पास कॉल आया तब वो रास्ते में ही था और विद इन 7 मिनट्स वो घटनास्थल पर पहुंच गया था आफ्टर रिसीविंग the call. अब उसमें जो चीजें हैं आगे उसकी हम पूरी इन्वेस्टिगेशन भी कर रहे हैं, उसकी इंक्वायरी भी कर रहे हैं, लेकिन जो प्रथम दृष्टिया है उसमें डिले ऐसा प्रतीत नहीं हो रहा।
सर, घटना को अंजाम देने के बाद में अभियुक्त भाग गया था, कितनी मशक्कत करनी पड़ी पुलिस को?
देखिए, बेसिकली जैसे ही हत्या की सूचना मिली, जैसे ही हम मौके पर पहुंचे, वैसे ही हमारे द्वारा विभिन्न टीमें गठित कर दी गई थी। जितने भी थाने हैं वहां पर फ्लैश कर दिया गया था। फ्लैश करने के चलते फिर ये कहीं भाग नहीं पाया, तो अभियुक्त वहीं पर भटकता रहा और किसी के द्वारा सूचना देने के बाद हमारे द्वारा इसको गिरफ्तार किया गया।
ठीक।
ठीक।